नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम जानने की कोशिश करेंगे कि france के अंदर मैसिव प्रोटेस्ट क्यों हो रहे हैं, आखिर ये france का न्यू security law क्या है, इसके अंदर कौन-कौन से प्रोविजंस हैं और किस प्रोविजंस से लोगों को दिक्कत है। तो चलिए जानते हैं। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए, france की राजधानी paris के अंदर कई दिनों से लगातार प्रोटेस्ट हो रहे हैं एक कंट्रोवर्शियल security bill की वजह से। और पिछले ही सप्ताह 28 नवंबर को छियालीस हज़ार लोग जो है गैदर हुए थे कैपिटल के अंदर इनकी इस कंट्रोवर्शियल बिल के खिलाफ। और इस बिल को जो अपोज कर रहे हैं उनको बैकिंग मिलती है सिविल राइट्स लिबर्टीज ग्रुप है जो वहाँ के जर्नलिस्ट हैं, माइग्रेंट एक्टिविस्ट हैं, ये भी इनको जो है अपोज कर रहे हैं इस बिल को और सरकार से मांग कर रहे हैं कि इस बिल को ख़त्म किया जाए, इसको जो है इन्फोर्स नहीं होने दिया जाए। और देखिए, यह जो बिल है इसके अंदर तीन ऐसे आर्टिकल हैं जिससे लोगों को दिक्कत है, लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और यह जो बिल है यह पुलिस को ज़्यादा स्ट्रांग बनाएगा, enabling the police to organise ground and air mass surveillance. Police को ऐसी पावर्स मिलेंगी कि ग्राउंड और एयर मास सर्विलेंस पुलिस कर सकती है। और इस बिल के अंदर एक और चीज़ है कि कोई भी व्यक्ति पुलिस ऑफिसर्स की फिल्मिंग नहीं कर सकता, यानी उनकी वीडियो नहीं बना सकता है, उनकी फ़ोटोज़ कैप्चर नहीं कर सकता है। यह बिल इस चीज़ को भी रिस्ट्रिक्ट कर देगा। इस बिल का आर्टिकल 21 और आर्टिकल 22 और आर्टिकल 24, यह तीन आर्टिकल हैं जो कंट्रोवर्शियल हैं। देखिए, जो आर्टिकल 21 है इसके अंदर पुलिस को पावर मिलती है कि पुलिस बॉडी कैमरास और ड्रोन्स की मदद से लोगों की फिल्म यानी कि फोटोज़ और वीडियो जो है कैप्चर कर सकती है, यानी पुलिस कर सकती है कैप्चर, लोग नहीं कैप्चर कर पाएंगे। ठीक है, यह बिल इस चीज़ को रिस्ट्रिक्ट कर देगा। और आर्टिकल 22 यह अलाउ करता है कि पुलिस के द्वारा कैप्चर की गई फुटेज को लाइव स्ट्रीम्ड किया जा सकता है टू कमांड पोस्ट। ये जो उनकी पुलिस की कमांड पोस्ट होगी वहाँ पर लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए भी दिखाया जा सकता है। तो पुलिस को आर्टिकल 21, आर्टिकल 22 ऑफ the law इसके अंदर ये पावर्स जो है मिलेंगी। और क्या चीज़ जो है यहाँ से रिस्ट्रिक्ट हो जाएगी लोगों के लिए, पुलिस की फिल्मिंग करना और पुलिस को इनेबल कर देगी ग्राउंड और एयर मास सर्विलांस के लिए, राइट। और देखिए, जो आर्टिकल 24 है इस बिल का, उसमें लिखा गया है कि अगर कोई पुलिस ऑपरेशन चल रहा है और वहाँ पर लोगों के द्वारा पुलिस ऑपरेशन की लाइव तस्वीरें या फोटोज़ या पुलिस ऑफिसर्स की फ़ोटोज़ और वीडियो जो है कैप्चर की जाती हैं, उनको डिसेमिनेट किया जाता है, यानी कि यहाँ वहाँ फैलाया जाता है सोशल मीडिया के जरिए किसी तरीके से इंटेंट ऑफ हार्मिंग, उनको हार्म पहुँचाने के लिए किसी पर्टिकुलर पुलिस ऑफिसर को या ऑफिशियल को, their physical and mental integrity, इसको हार्म पहुंचाने के लिए अगर कोई ऐसा व्यक्ति पाया जाएगा तो उसको इम्प्रिजनमेंट होगी अप टू 1 ईयर की and maximum fine of 45,000 euros.
ठीक है, तो ये तीन आर्टिकल हैं जो कंट्रोवर्शियल हैं, आर्टिकल 21, 22 एंड 24। अपोजिशन में जो, जो इसको अपोज कर रहे हैं उनका क्या वर्जन है, वो क्या कह रहे हैं कि उनको किस वजह से दिक्कत है, वो क्यों अपोज कर रहे हैं। तो जर्नलिस्ट और ह्यूमन राइट्स जो ग्रुप्स हैं वो इस चीज़ पर जो है कंसर्न व्यक्त कर रहे हैं कि आर्टिकल 24 है जो, जो कि फिल्मिंग को, अ, रिस्ट्रिक्ट करता है, would make it harder to cover public events. आप पब्लिक इवेंट्स को जो कवर नहीं कर पाएंगे और रिकॉर्ड भी नहीं कर पाएंगे पुलिस वायलेंस को। कई बार पुलिस की ऐसी, अ, फुटेज वगैरह सामने आ जाती हैं जहाँ पर पुलिस का वायलेंस सामने आता है, तो उसको रिकॉर्ड कर पाना मुश्किल होगा और यह प्रूव करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा कि आखिर पुलिस अकाउंटेबल है कि नहीं है। और जो सिविल राइट्स ग्रुप्स हैं वो कह रहे हैं कि how the courts would interpret the term intent of harming. जो इसके अंदर मैंने बताया आपको इंटेंट ऑफ हार्मिंग लिखा गया है बिल के अंदर, तो इसको कैसे आप इंटरप्रेट कर पाएंगे जब आपके पास कोई प्रूफ नहीं होगा कि पुलिस के द्वारा क्या किया गया है, जबकि पुलिस के पास आपके खिलाफ जो है सारे सबूत मौजूद होंगे। जो civil liberties groups हैं और लेफ्ट विंग पार्टीज हैं, उन्होंने इस बिल को अथॉरिटेरियन और अननेसेसरी कहा है। उनका कहना है कि, अ, जो प्रेजेंट लॉ है हमारे यहाँ यानी france के अंदर, वही काफ़ी हैं पुलिस ऑफिसर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, नए लॉ की कोई ज़रूरत थी नहीं। लेकिन आप जब।